हाय, मैं हूं Apurva Sheth और आज मैं लेकर आया हूं आपके लिए एकदम ही exciting investing opportunity specially in Sensex stocks. दोस्तों, जब कभी भी हम देखते हैं कि रिसेंट पास्ट में कोई एक स्टॉक या कोई एक इंडेक्स ने बहुत ही अच्छा परफॉर्म किया है, तो हम ये मान लेते हैं कि आगे भी आने वाले फ्यूचर में भी वो स्टॉक या वो इंडेक्स बहुत ज़्यादा आउट परफॉर्म करेगा, लेकिन एक्चुअल में ऐसा होता नहीं है। मार्केट्स एक cyclical nature के थ्रू जाते हैं और ज़रूरी नहीं है कि जो पास्ट में चला है वही फ्यूचर में भी चलेगा। तो आज का मेरा ये जो वीडियो है उसमें मैं आपको बताऊंगा कि क्यों Sensex stocks are likely to do much better than smallcap stocks. तो चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। इससे पहले हम आगे बढ़े, मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि हमारी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। हमारे व्यूअर्स वीडियोस तो देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, तो please subscribe to our channel. तो अब बात करते हैं कि Sensex stocks का आउट परफॉर्म करने का रीजन क्या है, क्यों ऐसा मैं मानता हूं कि Sensex stocks are likely to do much better than smallcap stocks और any other stocks in the near future. तो उसकी सबसे पहली और मोस्ट इंपॉर्टेंट रीजन है ये चार्ट। तो चलिए इस चार्ट पे नजर डालते हैं। तो अब आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हो BSE Sensex to smallcap का ratio chart. तो अब ये ratio chart एग्जैक्टली होता क्या है, इसके बारे में मैंने एक और वीडियो पहले भी बनाया है जिसमें मैंने निफ्टी और बैंक निफ्टी का ratio chart प्लॉट किया था और उससे बताया था कि bank Nifty is likely to do much better in the year 2022। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि वो वीडियो जरूर देखिए, आपको ऊपर आई बटन क्लिक करने पे वो वीडियो दिख जाएगा। अब बात करते हैं Sensex to smallcap ratio chart के बारे में। तो ये ratio chart एग्जैक्टली होता क्या है? सो बेसिकली यहाँ पे हम करते ये है कि we divide the price of one index और one stock with another index और स्टॉक। तो इससे हमें ये पता चलता है कि which of the two stocks are outperforming और underperforming. तो ये ratio charts मैं मानता हूं कि टेक्निकल एनालिसिस में या फिर इन्वेस्टिंग की फील्ड में बहुत ही अंडररेटेड एक टूल है। Ratio chart से आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो और उसमें सबसे पहली चीज़ जो कि मैं मानता हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है वो है कि आपको ये पता चलता है कि कौन से इंडेक्स या स्टॉक आउट परफॉर्म कर रहा है या आपको कहाँ पे पैसा डालना चाहिए। सो स्टॉक मार्केट में एक जो सबसे इंपॉर्टेंट कॉस्ट इन्वॉल्व होता है वो है अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। आप चाहे तो एक पर्टिकुलर सेक्टर या स्टॉक में निवेश करके रख सकते हो, लेकिन अगर आपके पास दूसरी कोई अपॉर्चुनिटी आती है जो कि उससे ज़्यादा बेटर रिटर्न्स दे सकती है तो why not go with that opportunity. तो इसीलिए ratio charts are one of the best tools to identify such kind of opportunities. तो Sensex divide by small cap index अगर हम करेंगे तो आपको ये पूरा ratio chart मिल जाएगा। तो अब इससे हमें पता चलता है कि दोनों में से कौन सा सेक्टर या कौन सा इंडेक्स आउट परफॉर्म कर रहा है। तो Sensex जनरली कब आउट परफॉर्म करेगा? जब लोगों के बीच में थोड़ा डर का माहौल है, जब people want to park their money into safe investments. तो जनरली जब uh, आपको सेफ इन्वेस्टमेंट्स चाहिए तो आप Sensex या फिर लार्ज कैप स्टॉक्स की तरफ ही जाना पसंद करेंगे। और जब आप में रिस्क लेने की क्षमता है, जब आपको लगता है कि बाजार बहुत ही ज़्यादा अच्छी तेज़ी में है और आगे भी रह सकता है, तो आप smallcap stocks में ज़्यादा अपना एलोकेशन करेंगे। तो लोगों को जनरली ऐसा लगता है कि जो पास्ट में किसी एक इंडेक्स ने अगर आउट परफॉर्म किया है तो वो आगे भी करेगा, लेकिन एक्चुअल में ऐसा होता नहीं है। तो ये बात बताने के लिए मैंने यहाँ पे ratio charts का सहारा लिया है। तो ratio charts का एक सिंपल लॉजिक है कि अगर मान लीजिए यहाँ पे हमने Sensex divide by smallcap किया है, तो अगर ये ratio chart वाली जो लाइन है वो अगर ऊपर जा रही है तो इसका मतलब है कि Sensex is outperforming smallcap stocks, और अगर ये लाइन नीचे गिर रही है इसका मतलब ये है कि Sensex is underperforming. अब आउट परफॉर्मेंस का मतलब ये नहीं होता कि सिर्फ Sensex stocks बढ़ रहे हैं और smallcap stocks गिर रहे हैं। इसका सिंपल मतलब ये भी हो सकता है कि Sensex stocks are rising more than the smallcap stocks. तो अगर Sensex ने 10% बढ़ रहा है और smallcap stocks 5% ही बढ़ रहे हैं, तो ये ratio chart की जो लाइन है ये ऊपर जाएगी और इसका मतलब ये है कि Sensex is outperforming smallcap stocks. तो अब मैंने यहाँ पे ratio charts के ऊपर एक और स्टडी प्लॉट की है जो कि है greed and fear वाली स्टडी। तो मैंने मेरे पिछले कुछ वीडियोस में greed and fear साइकिल्स के बारे में बात की थी। इसमें सबसे पहले मैंने Sensex की 8 साल की साइकिल के बारे में बात की, फिर हमने मेटल स्टॉक्स देखे और कमोडिटीज़ भी देखी जो कि साइकिल्स के थ्रू गुजरती है। तो ठीक इसी तरह जो लोगों में रिस्क लेने की कैपेसिटी है वो भी कम और ज़्यादा होती रहती है ऑन अ स्पेसिफिक इंटरवल। तो ये इंटरवल क्या है, यहाँ पे मैंने ट्रायल एंड एरर मेथड से ये इंटरवल्स निकाले जो कि आते हैं 144 वीक्स, विच इज रफली टू एंड हाफ ईयर्स। तो 2005 में ये सेफ मोड की शुरुआत होती है। सेफ मोड में हमने देखा कि Sensex stocks outperform the smallcap stocks. तो यहाँ पे वैसा ही, ठीक वैसा ही होता है कि Sensex stocks outperform the smallcaps by 50%। तो ये लगभग ढाई साल का पीरियड था जहाँ पे Sensex stocks ने ज़्यादा बेटर परफॉर्म किया vis-a-vis smallcap stocks. इसके बाद जून 2008 में ये साइकिल टर्न होती है और we move into the risk mode. अब रिस्क मोड का मतलब ये कि smallcap stocks should do well in the risk mode, लेकिन यहाँ पे ये नहीं होता है। दिस इज एन एक्सेप्शन जहाँ पे smallcap stocks still underperform. ये जो 2008 का ये पूरा क्राइसिस वाला माहौल था वो आगे भी कंटिन्यू रहता है और smallcap stocks still underperform. तो this was just one exception. और मैं ये आपको बताना चाहता हूँ कि जो ये greed और fear साइकिल्स होती है, these are not hundred percent foolproof. ये इसमें भी कभी-कभार फेलियर्स भी होते हैं। So we have to keep that into consideration. Markets में कोई भी चीज़ हंड्रेड परसेंट फुल प्रूफ नहीं होती है, लेकिन it gives you probabilities in your favour. तो अगर आपने ये स्टडी लगाई है और अगर आप इस स्टडी के हिसाब से स्टॉक्स आइडेंटिफाई कर सकते हो तो ये इससे आपकी प्रोबेबिलिटीज़ बहुत ही ज़्यादा फेवर में आ सकती है। तो ये वाला रिस्क मोड तो एक एक्सेप्शन था, लेकिन इसके बाद के सभी जो फेजेस थे उसमें प्रॉपर ये साइकिल ने काम किया है। तो इसके बाद फिर हम यहाँ पे देखते हैं कि मार्च 2011 में हम फिर से एक सेफ मोड की तरफ जाते हैं और सेफ मोड में आप ये लाइन देख रहे हो कि ये ऊपर की तरफ जा रही है। So let's convert this into a line chart, तो एक प्रॉपर दिख जाएगा आपको। तो जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पे ये लाइन ऊपर जा रही है, विच मीन्स के Sensex stocks are doing much better than small cap stocks. इसके बाद 2013 में, दिसंबर 2013 में ये जो फेज है सेफ मोड से हम आते हैं रिस्क मोड में, और रिस्क मोड में वापस small cap stock starts, starts to outperform. तो यहाँ पे हम देखते हैं कि Sensex stocks ने अंडर परफॉर्म किया बाय 34%, तो जिसका मतलब ये है कि small cap stocks are doing much better than Sensex stocks. तो ये रिपीटेडली ये साइकिल चलती रहती है। फिर uh, 2016 में ये साइकिल फिर से चेंज होती है और we move into safe mode. तो सेफ मोड में हम देखते हैं कि Sensex stocks again start delivering better returns and फिर 2019 से 2022 तक हम ये एक रिस्क मोड में थे और ये रिस्क मोड में small cap stocks again start performing better than Sensex stocks. तो अब हम आ गए हैं अप्रैल 2022 में। तो अप्रैल 2022 में ये जो रिस्क मोड वाला माहौल था वो खत्म हो रहा है and we are again moving to safe mode. तो सेफ मोड में आने का मतलब ये है कि Sensex stocks are likely to do well in this particular time period. तो ये जो सेफ मोड है वो लगभग चलेगा दिसंबर 2024 तक। तो एज पर दिस स्टडी जो मैंने आपको यहाँ पे अभी अभी बताई है, इस स्टडी के हिसाब से मुझे ये लगता है कि Sensex stocks are likely to do much better compare to small cap stocks. तो ये जो 2019 से 2022 का रिस्क मोड था उसमें smallcap stocks ने Sensex को बहुत ही ज़्यादा बीट किया है और Sensex stocks have delivered return of 46% whereas smallcap stocks ने 96% का रिटर्न दिया है। सो smallcap index ने बेसिकली। तो जनरली रिटेल इन्वेस्टर्स का ये मानना होता है कि जो पास्ट में जो चला है वही आगे भी चलेगा, लेकिन जैसे कि मैंने बताया markets are cyclical in nature. तो अगर आप ये मानते हो कि पास्ट में smallcap stocks ने बहुत ही अच्छा रिटर्न दिया और आगे आने वाले दो या ढाई साल में भी वही बेटर रिटर्न्स देंगे, तो शायद आप यहाँ पे बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। आपको इस वक्त Sensex stocks यानी कि लार्ज कैप स्टॉक्स पे ज़्यादा फोकस करना चाहिए, वहाँ पे रिटर्न्स आने के चांसेस या फिर ज़्यादा रिटर्न आने के चांसेस Sensex stocks में है। तो अब आप यहाँ पे एक टेबल देख रहे हैं, यहाँ पे मैंने वही चीज़ एक एक्सेल शीट पे प्लॉट किए, तो जिससे कि आपको ये देखना काफ़ी आसान हो जाए कि Sensex और smallcap के गेन्स कैसे रहे। तो जो सबसे पहला मैंने सेफ मोड जो आपको बताया उसमें Sensex stocks ने 88% रिटर्न्स दिए और smallcaps ने सिर्फ 25% के रिटर्न्स दिए। फिर जो रिस्क मोड आया विच वॉज एन एक्सेप्शन, जहाँ पे एक्चुअल में smallcaps को ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस देना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे उन्होंने सिर्फ 2.8% के गेन्स दिए और Sensex ने 17% के गेन्स दिए। तो this was one phase where we mark it as an exception, तो इसीलिए यहाँ पे येलो में मार्क किया है। फिर सेफ मोड में हम आते हैं तो Sensex stocks deliver a gain of about 18%, whereas during that same period small caps deliver negative 19% returns. फिर हम 2013 की जो रिस्क मोड में uh, आते हैं तो वहाँ पे Sensex ने 36% के रिटर्न्स दिए और smallcap ने 106% के रिटर्न्स दिए, which was the highest ever gain in that 144 weeks. जो दो या ढाई ढाई साल का जो पीरियड था उसमें 106% के गेन्स अब तक के हाईएस्ट गेन है smallcap stocks के लिए। फिर 2016 वाला जो सेफ मोड आता है उसमें जैसे कि मैंने पहले बताया Sensex ने आउट परफॉर्म किया, Sensex delivered gains of 37% whereas small caps delivered a gain of only 10%। फिर जो मोस्ट रिसेंट रिस्क मोड था वहाँ पे Sensex stocks जैसे कि मैंने बताया 46% रिटर्न्स दिए रहे हैं और smallcaps ने 96% के रिटर्न्स दिए। और हम अब आ रहे हैं सेफ मोड में फिर से, तो what would be Sensex stocks का return and what would be small cap stocks का रिटर्न, ये चीज़ आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए। दोनों ही इंडेक्स के लिए आपके क्या एक्सपेक्टेशंस है। सो मार्च 2022 में ये फेज खत्म हो रहा है, तो uh, 2024 तक Sensex और smallcap ये दोनों ही इंडेक्स के लिए आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो, कितने रिटर्न्स दोनों ही इंडेक्स देंगे, ये नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख के बताइए। तो लेट्स मेक इट इंटरैक्टिव, मुझे भी पता चले कि आपके क्या व्यूज़ है, आप ये स्टडी में बिलीव करते हो या नहीं करते हो, ये हम देखते हैं, and then we can revisit this particular video in the future. तो अब सबसे इंपॉर्टेंट बात, as common retail investors what can you do with this study. आपके पास लगभग लगभग 4 या 5 ऑप्शंस हैं जो कि आप फॉलो कर सकते हो। तो सबसे पहली चीज़ है कि you can go stock specific and buy large cap stocks. तो आप अपने चुनिंदा लार्ज कैप स्टॉक्स uh, जो कि फंडामेंटली बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं, आप खुद से वो सिलेक्ट कीजिए या फिर सैमको की स्टॉक रेटिंग्स को यूज़ कीजिए और 5 और 4 स्टार रेटेड स्टॉक्स में ही निवेश कीजिए। तो this is one particular approach. इसके अलावा अगर आप स्पेसिफिक स्टॉक्स लेने में माहिर नहीं है तो फिर आप इंडेक्स ईटीएफ्स ले सकते हो। Index ETFs is also a very good way to invest in large cap stocks. तो आप तो आप निफ्टी बीज ले सकते हो या फिर Sensex ईटीएफ्स ले सकते हो। तो ये दोनों ही बहुत ही अच्छे ऑप्शंस हैं आपको लार्ज कैप स्टॉक्स की तरफ एक्सपोजर देने के लिए। इसके बाद आप इंडेक्स म्यूचुअल फंड्स भी ले सकते हो, तो बहुत सारे इंडेक्स म्यूचुअल फंड्स भी अवेलेबल होते हैं, तो आप उसमें भी निवेश कर सकते हो। और लास्ट वाला ऑप्शन है फ्लेक्सी कैप फंड्स का। तो फ्लेक्सी कैप फंड्स में होता ही है कि फंड मैनेजर अपनी रिसर्च और अपने जो इनसाइट्स है उसे यूज़ करके अपना एक्सपोजर डिसाइड करते हैं in either of these sectors. तो लार्ज कैप, मिड कैप या smallcap, ये fund manager is completely open and he can invest in any of these sectors. तो uh, जब कभी भी फंड मैनेजर को लगे कि the tide is turning in favour of large caps, तो वो अपना एलोकेशन लार्ज कैप्स की तरफ बढ़ा सकते हैं, और जब कभी भी उन्हें लगे कि स्मॉल कैप्स ज़्यादा रिटर्न्स दे सकते हैं तो वो स्मॉल कैप्स की ओर चले जाएंगे। तो इस तरीके से आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल है जिससे कि आप ये पर्टिकुलर स्टडी का बेनिफिट ले सकते हो। तो I am sure कि आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा, और अगर आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे भी देखने हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, हम ऐसे वीडियोस आगे भी लेकर आएंगे। Thank you.